फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर तक आपका sample paper जो है वो सीबीएसई रिलीज कर देगी। CBSE will release their sample paper for CBSE boards on their academic website. ये आपका फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में आ जाएगा 110%, ठीक है। और ये क्यों होगा? क्योंकि भाई प्री बोर्ड जो है ना वो नवंबर दिसंबर में है। देखो आप समझ रहे हो ना, अभी टीचर्स के लिए, स्कूल्स वालों के लिए बहुत बड़ा कठिन समय है। देखो आपका जो प्री बोर्ड होने वाला है वो नवंबर दिसंबर में होने वाला है, तो सीबीएसई भी चाहती है कि भाई स्टूडेंट्स को या टीचर्स को कम से कम 6-7 सप्ताह का समय मिले तैयारियों के लिए, तो sample paper का आना बहुत जरूरी है। सीबीएसई ऑफिशियल्स ने पैटर्न और स्टाइल ऑफ क्वेश्चंस बताया है, और सबसे बड़ी बात जो निकल करके आई है कि 4 केस बेस्ड क्वेश्चंस आने वाले हैं, 4 केस बेस्ड क्वेश्चंस आने वाले हैं in most of the subjects. ये देखो ज्यादातर सब्जेक्ट में आपको चार चार केस बेस्ड क्वेश्चंस मिलने वाले हैं विद अ मिक्सचर ऑफ, इसमें क्या क्या मिक्सचर ऑफ होगा, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे जिसमें कि एमसीक्यूज हो सकता है, वेरी शॉर्ट आंसर्स हो सकते हैं, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हो सकते हैं, सब पार्ट ऑफ मेन क्वेश्चंस हो सकते हैं हर केस स्टडी में, ठीक है। और दूसरा क्या है कि बहुत ज्यादा संख्या में real life situation based questions मिल जाएगा। 35 से 38 क्वेश्चन होंगे in total objective and subjective questions, यानी कि 35 टू 38 क्वेश्चंस होने वाले हैं, ठीक है। ये बहुत बड़ा एक अपडेट है आपका नेक्स्ट बोर्ड एग्जाम के लिए। डिफिकल्टी लेवल को लेकर के एक बहुत बड़ी बात आई है। देखो this time will be slightly higher than what was seen in term 2। Difficulty level बढ़ेगा, ये तो मैंने भी कहा था कि डिफिकल्टी लेवल इंक्रीज हो सकता है। अब दो वजह से हो सकता है, एक बच्चों का प्रैक्टिस छूट गया था, राइट, ऑनलाइन क्लासेस था, घर में बैठ के पढ़ना था, पढ़ भी रहे थे, नहीं भी पढ़ रहे थे तो चल रहा था, लिखने की प्रैक्टिस खत्म हो चुकी थी। अब सब कुछ है, 3 घंटा बैठ के एग्जाम लिखना है यार, और वो भी अब आप लोग ऑफलाइन क्लासेस पे हो, तो मतलब डिफिकल्टी लेवल बढ़ेगा। द एंड नेचुरल है, सीबीएसई भी चाहेगी कि भाई जो क्वेश्चन पेपर हो वो स्टूडेंट फ्रेंडली हो, ठीक है। तो आप लोगों को एकदम रुकना नहीं है, पढ़ाई को एकदम जोर शोर से लेके चलो, किसी भी हालत में यार पढ़ाई को रुकने मत देना। लगातार हमने हर बोर्ड एग्जाम में आप लोगों को सपोर्ट किया है, सो प्लीज सपोर्ट अस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।